Hello Everyone, आज मैं आपके साथ Chicken Kali mirch की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत मज़े का Chicken Kali mirch बनके तैयार होता है। ये most easiest and tasty recipe है। चिकन हमारा परफेक्टली कुक हुआ है, एकदम अंदर से जूसी टेंडर है। और सबसे पहले हम टू टेबल स्पून काली मिर्च को दरदरा कूट लेंगे। हमें काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल नहीं करना जो आता है मार्केट में, हमें इसको फ्रेशली कूटना है। तो मैंने यहाँ पे काली मिर्च को कूट लिया है और यहाँ पे मैंने 700 ग्राम्स चिकन को वॉश करके ड्राई कर लिया है, छन्नी में रख दिया था कुछ देर के लिए। और यहाँ पे बड़े-बड़े बोन वाले जो पीसेस होते हैं उसका इस्तेमाल करेंगे। फिर शामिल करेंगे आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्चें, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, वन फोर्थ स्पून डाल रही हूँ नमक और एक चम्मच जाएगा इसमें फेंटा हुआ दही। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसके अलावा कोई भी हम और मसाले ऐड नहीं करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसको ढक के रख देंगे फ्रिज में 20 मिनट के लिए या ज़्यादा टाइम के लिए भी आप रख सकते हैं। फिर मैंने एक पैन में ऑयल डाला है, सारे पीसेस हम डाल देंगे। अब यहाँ पे ना सारे पीसेस को हमें फ्राई करना है, उसको एक कलर देना है। तो ये होगा सिर्फ हाई फ्लेम पे हमें करना है, क्योंकि हमें यहाँ पे चिकन को गलाना नहीं है, गलेगा वो बाद में, पकाएंगे हम बाद में। सिर्फ और सिर्फ हमें इसको एक कलर देने के लिए यहाँ पे हम ऑयल में फ्राई कर रहे हैं। तो इसको हमें हाई फ्लेम पे ही रखना है। तो हाई फ्लेम पे करीब छः से सात आठ मिनट ऐसे लगेंगे। तो यहाँ पे करीब सात मिनट में ये हो गया था टोटल। तो अच्छी तरह से इस पर कलर आ गया, आप देख सकते हैं। कुछ इस तरह से रखना है, ज़्यादा भी हमें ओवर फ्राई नहीं करना। देखिए कितना प्यारा यहाँ पे कलर आ गया है। और सारे पीसेस को निकाल देंगे। अब ये जो ऑयल है इसमें फ्लेवर्स हैं चिकन के, तो इसी को मैंने छान लिया है, वही वाला ऑयल है पर छाना हुआ है ये। तो इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे, जैसे जावित्री लिए थोड़ी सी, दो इलायची लिए सफ़ेद, थोड़ा सा ज़ीरा, तीन से चार लौंग और यहाँ पे दालचीनी लिए थोड़ी सी, दो टुकड़े हैं छोटे छोटे से। और ये अच्छी तरह से क्रैकल हो जाएंगे ऑयल में, अच्छी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे खुशबू आने लगेगी। फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच भर के, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। लहसुन का जो कच्चापन होता है वो पक जाना चाहिए। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी करीबी चार से पाँच हरी मिर्चें हैं। आप चाहें तो इसको कूट के डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे ना बीच से आधा करके और इसको अनइवनली मैंने कट कर लिया है। ओके, तो इसको हम डाल के भून लेंगे। इसमें कोई स्पाइसेस नहीं जाएंगे, सिर्फ ये हरी मिर्च से फ्लेवर आएगा और काली मिर्च से आएगा। फिर अच्छे से भून लेंगे हम इन चीज़ों को। फिर मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज को फाइनली चॉप कर लिया है, एकदम बारीक बारीक प्याज कटा हुआ होना चाहिए। और मैं प्याज को डाल दूंगी ऑयल में। इसे हमें फ्राई करना है, हमें प्याज का कलर चेंज होने तक नहीं इसे पकाना, ऐसे रखना है, करीब ट्रांसपेरेंट कलर हो जाता है उस तरह से कलर हो जाएगा। फिर अब मैंने इसमें ऐड कर रही हूँ वन स्पून कुटी हुई काली मिर्चें। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ पे हमें ज़्यादा प्याज नहीं भूननी, फिर ऐड कर देंगे चिकन, क्योंकि प्याज जो है वो भुन जाएगी चिकन के साथ में, साथ ही साथ चिकन में भी फ्लेवर आ जाएगा प्याज का, इस वजह से हमें स्टार्टिंग में नहीं भूननी। और फिर डाल के हमें पका लेना है। यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं अगर ज़्यादा ड्राई लग रहा है। मैंने तो ऐसे ही पका लिया था और इसको पका लेंगे करीब चार से पाँच मिनट तक। एकदम लो फ्लेम पे पकेगा, बिल्कुल भी हाई ना करें फ्लेम को, लो फ्लेम पे हमें इसे पकाया था। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ करीब चार से पाँच चम्मच ये दही है, फेंटा हुआ दही है। और यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये है कोकोनट का पाउडर, नारियल का पाउडर आसानी से स्टोर पे मिल जाता है। ये डाल दे करीब अब तीन चार चम्मच, मैंने तीन चम्मच डाला है। एक चम्मच डाल दिया यहाँ पे नमक और आधा चम्मच दोबारा डाल दिया कुटी हुई काली मिर्चें। देखा, हमें हर स्टेज पर काली मिर्चों का इस्तेमाल कर रहे हैं, इस वजह से हमने स्टार्टिंग में ही कूट ली थी मिर्चों को। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि कंसिस्टेंसी थोड़ी ड्राई लग रही थी मुझे। अच्छी तरह से मिक्स कर दिया मैंने सारी चीज़ों को, इसको पकने के लिए छोड़ दिया। करीब ये पकेगा सात से आठ मिनट तक, चिकन यहीं पे कुक होगा। और फिर चिकन जब गलने लगेगा इसी स्टेज में हम डाल देंगे ये क्रीम मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो घर की क्रीम भी डाल सकते हैं, घर की जो दूध वाली मलाई होती है, पर मैं फ्रेश क्रीम मार्केट वाली मैंने इस्तेमाल की है यहाँ पे। और ये डाल देंगे करीब छः से सात चम्मच थी ये, और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं पकाना, बस दो मिनट के लिए यहाँ पे पकाएंगे। और ये यहाँ पे एकदम तैयार हो गया है, लो फ्लेम रखी थी हमने। और यहाँ पे डाल देंगे कुटी हुई काली मिर्ची, ऊपर से गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया से, हरी मिर्चों से करेंगे और लच्छेदार कटी हुई अदरक से करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार हमारे Chicken Kali mirch बनके तैयार हुआ है। ये बहुत टेस्टी बनता है, बहुत आसान है इसे बनाना। इसको आप सर्व करें नान, रोटी, लच्छा पराठे के साथ, हर किसी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा जाता है। और मैंने ये ग्रेवी जो है इसको थोड़ा थिक रखा है, आप चाहें तो इसको थोड़ा सा लिक्विड ही रख सकते हैं, थोड़ा सा पानी डाल के इसको बॉईल कर लें, दैट्स इट. और ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है और इसे बनाना ईजी भी है साथ ही साथ। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक दिस वीडियो. ऐसे ही बहुत सारी अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए डू सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय।